दिल्ली महिला आयोग की ओर से आयोजित कार्यक्रम में नारी शक्ति को सम्मानित किया गया। इस मौके पर मौजूद भारत एक्सप्रेस नेटवर्क के सीएमडी और एडिटर इन चीफ श्री उपेंद्र राय ने महिला सशक्तिकरण पर अपनी बातें रखी। श्री उपेंद्र राय से खास बातचीत की भारत एक्सप्रेस सहयोगी कविता सिंह ने।
और इस वक्त भारत एक्सप्रेस के CMD editor in chief Upendra Rai ji खुद हमारे साथ मौजूद है। उपेंद्र जी, भावुक कर दिया आपने पूरे अंदर की महफिल को, पूरे सदन को, लेकिन बड़ा सवाल यही है कि महिला सशक्तिकरण की आप बात कर रहे थे और जो सामने हेड कांस्टेबल थे वो भी बाद में आपकी तारीफ कर रहे थे, वो कह रहे थे मेरे लिए भी बहुत गर्व की बात है कि मुझे आपसे ये सम्मान मिला। और उससे भी बड़ी बात जिसका आपने जिक्र नहीं किया, लेकिन मैं चाहती हूं दर्शकों को पता चले कि हमारे चैनल में भी महिलाओं की बहुत ज्यादा भागीदारी है, यानी भरोसा आपको महिलाओं पर, आधी आबादी पर ज्यादा है।
बिल्कुल, महिलाओं पे भरोसा इसलिए भी है कि महिलाएं बहुत दयालु होती हैं और बहुत मदद करने में सबसे आगे होती हैं, काम करने में कर्तव्यनिष्ठ होती हैं और सच्ची कर्मयोगी महिलाएं होती हैं। क्योंकि निस्वार्थ भाव से परिवार को चलाना, बच्चों को पालना और अपने परिवार की देखभाल करना, ये सबसे बड़ी सेवा है, ये देश की सेवा है। और महिला सशक्तिकरण की बात इसलिए अभी ज़रूरी है इस देश में कि अभी भी महिलाओं को जो अधिकार, जो सम्मान मिलना चाहिए, कभी वैदिक युग में आपला घोषा और तमाम विदुषी महिलाएं थी, उनको जो वो कद और पद हासिल था, लेकिन समय बदलने के साथ-साथ पुरुष सत्तात्मक समाज ने महिलाओं के उन अधिकारों को छीन लिया। इसलिए पूरी दुनिया में ये ज़रूरत महसूस की गई, भारत में ही नहीं, कि womenempowerment होना चाहिए। तो अगर womenempowerment की बात हुई है तो बिल्कुल जायज़ है और मुझे लगता है कि वो दिन सबसे बेहतर और सुंदर दिन होगा जब पूरे देश से, पूरी दुनिया से महिला आयोगों का खात्मा हो जाएगा और ये इसकी ज़रूरत ही नहीं रह जाएगी, एम्पावरमेंट इस लेवल तक पहुंच जाएगा।
बिल्कुल उपेंद्र जी, हम समानता की बात करते हैं, हम, हम समान अवसर की बात करते हैं, हम समान पेचेक की बात करते हैं और इन सब के बीच एक चैनल का आप आगाज करते हैं, सत्य के साथ करते हैं, साहस के साथ करते हैं, समर्पण के साथ करते हैं और महिलाओं की इस हद तक भागीदारी कि, अ, कई लोगों ने मुझे टेक्स्ट करके कहा कि अरे आपके यहाँ तो, अ, अगर हम चैनल देखते हैं तो पुरुष हमें कम नजर आते हैं, महिलाएं ज्यादा नजर आती हैं। भरोसा बहुत ज्यादा महिलाओं पर आपका?
सिर्फ एक कारण से कि आ, मेरे मन में हमेशा ये ख्याल रहता है कि कोई काम पुरुष को असाइन करो और एक महिला को असाइन करो, मैंने रिजल्ट हमेशा महिला से बेहतर पाया है और अच्छा पाया है। मीडिया में मुझे लगता है कि महिलाओं की भागीदारी बढ़ रही है और ख़ास तौर न्यूज़ रूम में भी, और जितनी महिलाओं की भागीदारी बढ़ेगी उतना समाज मजबूत होगा, क्योंकि मुझे लगता है कि महिलाएं एक हद तक अन्याय बर्दाश्त करती हैं, लेकिन जब वो बगावत करती हैं तो परिवर्तन होता है, क्रांति आती है।
न्यूज़ रूम में,
इसलिए जब न्यूज़ रूम में महिलाएं बैठी होंगी, news पढ़ने के लिए महिलाएं बैठी होंगी, तो मुझे लगता है कि तब सही अर्थों में सत्य, साहस और समर्पण का आविर्भाव होगा, सत्य, साहस, समर्पण उदीयमान होगा। Thank you, धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। कैमरा पर्सन शरद बारिक के साथ कविता सिंह, दिल्ली, भारत एक्सप्रेस।